सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं ठीक हैं, अच्छे हैं, मस्त और स्वस्थ हैं। आप देख रहे हैं NEWARI SIR, मैं हूं विजेंद्र सिंह नेवरी, आपका होस्ट एंड दोस्त। फिर से एक बार हाजिर हूं आप सबके लिए टेस्ट सीरीज लेके। और ये जो टेस्ट सीरीज है ये स्पेशल टारगेट रीट को करते हुए है। इसमें अपन लोग पढ़ रहे हैं RBSE CLASS -6 SST की जो बुक है वो पढ़ रहे हैं। अभी नई वाली नहीं, RBSE आ गया पुराने वाली होंगी, 2019-20 वाली बुक जो स्पेशल रीट के लिए कारगर सिद्ध होगी। इसका आज अपना टेस्ट है पाठ 19 का, महाजनपदकालीन भारत और मगध साम्राज्य। क्या कहानियां बनती हैं, किस प्रकार से आगे चलती हैं, कौन-कौन से यहां से महत्वपूर्ण प्रश्न है। इससे पहले क्लास को लाइक कर दें और फटाफट जितना जल्दी हो सके, जितने साथियों तक आप पहुंचा सकें उतने साथियों तक पहुंचा दीजिएगा। चलिएगा बिना किसी देरी के वे करते हैं अपन टेस्ट को शुरू। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे है, इजी प्रश्न है, सामान्य प्रश्न है जो बार-बार परीक्षाओं में आ जाता है और इसका जवाब मुझे जहां तक लग रहा है आप सभी लोग सही ही दे रहे हैं। बिल्कुल वेरी गुड, शाबाश। यानी मत्स्य महाजनपद की राजधानी कौन सी थी? पहला विकल्प है विराटनगर, दूसरा वाराणसी, तीसरा मथुरा, चौथा अयोध्या। यानी मत्स्य महाजनपद की राजधानी, मत्स्य एक प्राचीन महाजनपद माना जाता है। इसका विस्तार ये जो राजस्थान वाला अलवर वाला जो क्षेत्र है यहां से लेके चंबल नदी तक था और इसकी जो राजधानी थी ये जयपुर से अलवर जाने वाले मार्ग पे, जिसे अपन कहते हैं एक नाम आता है बेराट, और उसी बेराट का नाम आता है विराट नगर। महाभारत के अनुसार कहा जाता है, माना जाता है ऐसा कि पांडवों ने अपने अज्ञातवास का समय यहीं गुजारा था, इसी विराट नगर में। और इसी विराट नगर को मित्रों क्या कहा जाता है? इसी विराट नगर को कहा जाता है विराट। और इसी बेराट के आधार पर कौन सी सभ्यता आती है? तो अपन कहते हैं बेराट सभ्यता। वही आपका बीजक डूंगरी, गणेश डूंगरी, भीम डूंगरी, वही बेराट सभ्यता। ठीक है, एक बार रिपीट कर लिया करो इन चीजों को, आपके माइंड में जैसे ही विराट नगर आए तो बेराट से संबंधित सारी बातें आपके माइंड में आ जानी चाहिए। इसके बाद प्रश्न बनेगा कि गुरुजी वाराणसी से क्या प्रश्न बन सकता है? वाराणसी भी किसी की राजधानी है क्या? बिल्कुल, वाराणसी काशी महाजनपद की राजधानी थी। काशी वो वाला ही काशी जो शिक्षा के लिए प्रसिद्ध था, यानी मैं यूं कहूं वाराणसी जो था वो अपने वैभव, ज्ञान और शिल्प के लिए बड़ा प्रसिद्ध था। ठीक है, और लास्ट में, लास्ट में जो काशी महाजनपद था ये काशी महाजनपद कौशल महाजनपद में विलीन हो गया। तो वाराणसी किसकी राजधानी थी? काशी की। ये पिछली रीट 2018 में प्रश्न आया था, रीट 2018 में प्रश्न आया था, एक विशेष प्रश्न था। अब आप जरा गौर कीजिएगा कौन सा प्रश्न था कि मथुरा किस महाजनपद की राजधानी। तो साथियों गौर करेंगे मथुरा सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी। मथुरा कौन से जनपद की राजधानी? तो आप कहेंगे सूरसेन जनपद की राजधानी मथुरा। जबकि अयोध्या की बात आती है, अयोध्या की बात आती है, अयोध्या किसकी राजधानी? ये थी मित्रों कौशल की राजधानी। कौशल नरेश, आपने नाम सुना होगा जब रामायण पढ़ते हैं तो कौशल नरेश का नाम आया होगा। कौशल की राजधानी रामायण बताती है अयोध्या है, जबकि बौद्ध ग्रंथ जितने भी हैं वो इसको श्रावस्ती बताते हैं। यानी बौद्ध ग्रंथों के अनुसार कौशल की राजधानी श्रावस्ती, जबकि अयोध्या के अनुसार कौशल की राजधानी, सॉरी रामायण के अनुसार अयोध्या किसकी राजधानी? कौशल की राजधानी। चलिएगा आगे चलते हैं। सेकंड प्रश्न आपके सामने हाजिर है, ताजा तरीन, अच्छा साख, शानदार साख, जानदार साख प्रश्न। प्रश्न क्या कह रहा है देखिएगा कि दक्षिण भारत में स्थित महाजनपद कौन सा था? चार नाम है। क्या मत्स्य महाजनपद था, सूरसेन महाजनपद था, मगध महाजनपद था या अस्मक महाजनपद था? ये चार नाम हैं, इनमें से कौन सा महाजनपद ये दक्षिण से संबंधित है? यानी अपन यूं कह सकते हैं जितने भी महाजनपद हैं इनमें सबसे दक्षिणी महाजनपद, यानी 16 महाजनपद अपन पढ़ते हैं, इनमें सबसे दक्षिणी जो महाजनपद था ये आपका कौन सा था? यही था। तो सही जवाब, सही जवाब बिल्कुल सही दे रहे हैं, इसका सही जवाब आएगा अस्मक। अब गुरुजी दक्षिण में था, बिल्कुल दक्षिण में था। कौन सी नदी के किनारे था? तो साथियों गौर करेंगे, ये आपका गोदावरी नदी के किनारे। प्रश्न आ सकता है विशेष कि अस्मक महाजनपद कौन सी नदी के किनारे, तो आप कहेंगे गोदावरी नदी के किनारे, दोनों तरफ फैला हुआ क्षेत्र और मुख्य रूप से जो अस्मक था। अगर बात आती है इसकी राजधानी, इसकी राजधानी की बात आती है तो अस्मक महाजनपद की राजधानी थी पोतन। याद रखेंगे अस्मक दक्षिण में है, अस्मक दक्षिण में है, गोदावरी नदी के किनारे है और इसकी राजधानी की बात आती है तो अस्मक की राजधानी कौन सी मित्रों? तो आप कहेंगे पोतन। अस्मक महाजनपद की राजधानी कौन सी? तो आप कहेंगे पोतन, जिसे पोतली भी कहा जाता है, जिसे पोदन भी कहा जा सकता है। और बाद में अस्मक महाजनपद था यह आपका अवंती के अंदर मिल गया था। चलते हैं आगे, चलें आगे चलते हैं। तीसरा प्रश्न याद रखिएगा, अभी जो आपको फैक्ट बताया अस्मक जो था ये दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद था। ये महत्वपूर्ण बात आपको याद रखनी है। क्या याद रखनी है कि दक्षिण भारत के अंदर एकमात्र जो महाजनपद था वो कौन सा था? अस्मक था। चलिएगा आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर अपन। अगला जो प्रश्न आपके सामने आ रहा है, सोलह महाजनपदों का सबसे पहले उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? शानदार प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, गुलगुले टाइप का प्रश्न है और यह प्रश्न छपेगा, सीधा छपेगा, सीधा 25 अप्रैल को आपके पेपर में छपने वाला प्रश्न है भाई साहब कि 16 महाजनपदों का उल्लेख सबसे पहले कौन से ग्रंथ में मिलता है? चार विकल्प आपको मैं दे रहा हूं। पहला है अंगुत्तर निकाय में, दूसरा है ऋग्वेद में, तीसरा है अथर्ववेद में और चौथा है सामवेद में। इन चारों में से आपको बताना है कि सबसे पहले इन 16 महाजनपदों का उल्लेख जो है ये कहां मिलता है। प्रश्न बताइएगा, उत्तर इसका सबसे पहले आप ही बता सकते हैं, मुझे लग रहा है ऐसा, फटाफट बताइएगा। <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल सही बता रहे हैं, बिल्कुल सही बता रहे हैं, वेरी गुड, शानदार, शाबाश, इसी प्रकार लगे रहे हैं। अंगुत्तर निकाय के अंदर मिलता है। अब गुरुजी अंगुत्तर निकाय क्या है साथियों, गौर करना। अंगुत्तर निकाय एक बौद्ध ग्रंथ है। प्रश्न बन सकता है कि बौद्ध ग्रंथ कौन से बौद्ध ग्रंथ में, तो याद रखिएगा अंगुत्तर निकाय के अंदर सबसे पहले 16 महाजनपदों के नाम मिलते हैं। हालांकि हालांकि गौर करना मेरी बात, जैन ग्रंथ आता है, जैन ग्रंथ आता है जिसका नाम आता है भगवती सूत्र। जैन ग्रंथ आता है जिसका नाम क्या आता है, भगवती सूत्र। प्रश्न बन सकता है कि क्या भगवती सूत्र में भी इसका उल्लेख मिलता है? बिल्कुल, भगवती सूत्र में भी 16 महाजनपदों की सूची मिलती है। लेकिन सबसे पहले यहां पे क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले उल्लेख कौन से ग्रंथ में मिलता है, तो सबसे पहले जानकारी देता है बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय। आगे चलते हैं, जनपद का अर्थ क्या होता है? सामान्य प्रश्न है, आप जान जाएंगे जनपद का अर्थ क्या होता है। जनपद का मतलब यूं मानिएगा, जैसे ही आपका छठी शताब्दी ईसा पूर्व में लोहे का इस्तेमाल हुआ, कृषि और अन्य आर्थिक गतिविधियां आई, कृषि का विकास हुआ, जो कबाली जीवन था, यानी अपन कहें कबीलों के रूप में रहते थे, वो धीरे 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 अब वो लोग रहने लग गए, रहने लग गए। तो मनुष्यों का जो निवास स्थान था, उसी निवास स्थान के लिए एक काम, एक शब्द काम में लिया जाने लग गया, और वो शब्द कौन सा था? जनपद। तो जनपद का अर्थ क्या होता है? मनुष्य का निवास स्थान, यानी जहां मनुष्य रहता है वो जनपद। महाजनपद गुरुजी यानी बड़ा क्षेत्र, भाई जनपद का बड़ा क्षेत्र क्या कहलाएगा? महाजनपद कहलाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, मगध की प्राचीनतम राजधानी कौन सी थी? इसका मतलब मगध की दो तीन राजधानियां रही हैं क्या? बिल्कुल भाई साहब, मगध की एक राजधानी नहीं है। वैसे तो जितने भी 16 महाजनपद हैं, इनमें सबसे शक्तिशाली जो महाजनपद है ये मगध महाजनपद ही है। लेकिन यहां पे बात आ रही है कि मगध की प्राचीनतम राजधानी कौन सी थी। चार विकल्प आपके सामने यहां पे आ रहे हैं, इन चारों में से आपको बताना है कि मगध महाजनपद की जो आपका राजधानी थी वो कौन सी थी। पहला विकल्प आपके सामने आ रहा है गिरिव्रज थी, दूसरा आ रहा है राजगृह थी, तीसरा पाटलिपुत्र और चौथा कुशीनारा। यानी मगध जो महाजनपद था इसकी प्रारंभिक जो राजधानी थी ये कौन सी थी? फटाफट से कमेंट करके बता दीजिएगा, जल्दी से आना चाहिए इसका आंसर। मगध की <clears throat> जो प्राचीनतम <clears throat> सॉरी मगध की जो प्राचीनतम राजधानी थी साथियों वो आपका कौन सी थी? गिरिव्रज थी। गुरुजी बाद में कौन सी बनी? बाद में मगध की राजधानी राजगृह बनती है, पाटलिपुत्र बनती है। यानी ये भी किसकी राजधानियां हैं? ये भी मगध की ही राजधानियां हैं। लेकिन, लेकिन सबसे पहले मगध की राजधानी ये कहां बनती है, कौन सी बनती है? तो आप कहेंगे इसकी सबसे पुरानी राजधानी गिरिव्रज मानी जाती है। कौन सी? गिरिव्रज। गुरुजी गिरिव्रज, राजगृह, पाटलिपुत्र ये मगध की राजधानियां थी। क्या इन राजधानियों के कारण ही मगध एक बड़ा शक्तिशाली साम्राज्य था? बिल्कुल।
बिल्कुल, यानी मगध की प्रारंभिक राजधानी जो गिरिव्रज थी ना, ये आपका पहाड़ियों के बीच बसा हुआ एक किले बंद शहर था, ठीक है। बाद में मगध की राजधानी चाहे राजगृह बना हो, पाटलिपुत्र बना हो, सामरिक दृष्टि से बड़े महत्वपूर्ण स्थान थे। और राजगृह तो ये पांच पर्वतों से घिरा हुआ था, किसी भी शत्रु के लिए पहुंचना बड़ा दुष्कर था। और पाटलिपुत्र ये आपका नदियों के बीच में था, गंगा और सोन नदियों के बीच में। तो ये सारा का सारा था कि यहां पे दुश्मन था, पहुंच नहीं सकता था, इसलिए मगध की उन्नति। क्या गुरुजी मगध की उन्नति का एक ही कारण था? नहीं, मगध में लोहे अयस्क काफी था, यानी मगध वाले क्षेत्र में लोहे खनिज के काफी भंडार थे। गुरुजी लोहे से क्या हुआ? लोहे से औजार बनाएंगे, हथियार बनाएंगे। जब औजार बनेंगे, हथियार बनेंगे, तो आप अपने आप ही लोगों से क्या हो जाएंगे? शक्तिशाली। भाई आज के युग में देख लीजिएगा, जिस देश के पास बड़े बड़े हथियार हैं, बड़े बड़े यान हैं, अब वो देश आज भी शक्तिशाली है। गुरुजी और और यहां पे नदियों का क्षेत्र था, खेती होती थी, खेती होगी तो आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। और और युद्ध करने के लिए, युद्ध करने के लिए इनके पास हाथी सेना थी, यानी मगध के हिस्सों पे जंगल थे जहां पे हाथियों को पकड़ा जा सकता था। ये मगध की मजबूती के क्या थे? कारण थे साथियों। उसके बाद देखिएगा, शेयर करने में कंजूसी नहीं रहनी चाहिए, शेयर कर दीजिए, जितना कर सकते हैं उतना कर दीजिए, ठीक है ना। यहां पे कोई आपका टाइम वेस्ट नहीं करवाता। इतने मैच्योर तो आप हैं, इतने परिपक्व तो आप हैं। आप जब टीचर की तैयारी कर रहे हैं तो आपको यह आभास हो जाता है कि इस चैनल पे, इस चैनल पे हमें टाइम वेस्ट करवाया जा रहा है और यहां पे अपने को सीधा टू the point बात की जा रही है, सीधा सीधा प्रश्नों के ऊपर चर्चा की जा रही है, यहां पे और कोई एरी गेरी नत्थु गेरी बातें नहीं की जा रही, ठीक है, कि आपका टाइम खराब हो, है ना। मगध की प्राचीनतम राजधानी के बाद में अगला प्रश्न आपके सामने इस प्रकार है, बुद्ध काल के समय कौन चार शक्तिशाली राजतंत्रों में नहीं था? शानदार सा प्रश्न भाई साहब कि बुद्ध काल के समय कौन चार शक्तिशाली राजतंत्रों में नहीं था? यानी 16 जो महाजनपद थे, कितने महाजनपद थे? 16 महाजनपद थे साथियों। और 16 महाजनपदों में आपसे प्रश्न आ सकता है कि कौन सा महाजनपद था, सॉरी कौन से चार महत्वपूर्ण महाजनपद थे, और इनमें से एक नहीं है। अब कौन सा नहीं है आप बताइएगा जरा, फटाफट से बता दीजिएगा। एक नहीं है, बाकी तीन तो हैं। पहला मगध है, वज्जी है, कौशल है और कंबोज। चार विकल्प आपके सामने है। पहला है मगध है, वज्जी है, कौशल है और उसके बाद में आ रहा है कंबोज। इनमें से कौन सा आपका शक्तिशाली राजतंत्रों में से नहीं है? जब आपने किताब पढ़ा तब वहां पे साफ साफ लिख रखा था कि बुद्ध के समय यह भी शक्तिशाली था, बुद्ध के समय यह भी शक्तिशाली था और बुद्ध के समय यह भी शक्तिशाली था। चौथा तो मैं नहीं बताऊंगा कौन सा था, आप बता देंगे, लेकिन इनमें से है कौन सा नहीं, तो कंबोज इसका आंसर है। ये चार शक्तिशाली राजतंत्रों में नहीं था, ठीक है ना। अब आगे बात आती है, ये चार शक्तिशाली में नहीं था, बिल्कुल मान गए आपकी बात, लेकिन अब अब अपन बात करें कंबोज था कहां? ये बिल्कुल जम्मू कश्मीर से भी ऊपर वाले भाग के अंदर था, यानी हमेशा इसका जो उल्लेख है ये गांधार के साथ ही आता था। कंबोज की राजधानी हाटक थी, जिसे राजपुर भी कहा जाता था। जम्मू कश्मीर, अफगानिस्तान और पाकिस्तान तक फैला हुआ जो महाजनपद था वो कौन सा था? वो आपका कंबोज महाजनपद था। कौन सा था मित्रों? कंबोज महाजनपद था। तो बताइएगा, अभी तीन तो मैंने बता दिए, मगध बता दिया, वज्जी बता दिया और कौशल बता दिया। एक और कौन सा महाजनपद था जो शक्तिशाली में से था? तो वो था मित्रों अवंती। कौन सा था? अवंती, ठीक है ना। आगे चलिएगा, सातवां प्रश्न, अच्छा प्रश्न है। निम्नलिखित में से <clears throat> निम्नलिखित में से गलत कथन को चुनना है, और गलत कथन आप तभी चुन पाएंगे साथियों, तभी चुन पाएंगे जब आपने पाठ को बड़े इत्मीनान के साथ पढ़ा है, बड़े ही अच्छे ढंग से पढ़ा है, तब आप गलत कथन चुन पाएंगे। वेरी गुड, सही भी आ रहे, गलत भी आ रहे उत्तर, है ना, पढ़ते नहीं आप लोग, है ना। <clears throat> देखिएगा, हाँ ये लाइव टेस्ट देने के लिए इसलिए कहता हूं क्योंकि लाइव में अपना सही मूल्यांकन होता है, और इन सब के उत्तर इसलिए नहीं देता क्योंकि उसके बाद पीडीएफ से आप एक बार वापस से अपनी तैयारी को जांच सकते हैं कि कल मेरे तीन प्रश्न गलत थे, आज मेरे कितने गलत हैं, ठीक है ना, इसलिए मैं इनके आंसर के साथ नहीं देता हूं, ठीक है। अब देखिएगा, काशी महाजनपद की राजधानी वाराणसी थी, कौशल महाजनपद की राजधानी रामायण में अयोध्या और बौद्ध ग्रंथों में श्रावस्ती बताई गई है। चेदी जो था ये बुंदेलखंड के पूर्वी भाग में स्थित था, इसकी राजधानी चंपा थी। वज्जी महाजनपद आठ कुलों से बना था और वैशाली इसकी राजधानी थी। गलत कथन छांटना है तो मेरे हिसाब से छांट देंगे, क्योंकि चंपा तो वैसे ही याद है, अंग अंग में चंपा, अंग अंग में चंपा है, अंग अंग में चंपा है, यानी अंग जो महाजनपद था उसकी राजधानी चंपा थी। एक तो ये यहां पे गलत फैक्ट है और एक ये गलत फैक्ट है, पूर्वी भाग में ना होके, पूर्वी भाग में ना होके कौन से भाग में था? तो मित्रों याद रखेंगे बुंदेलखंड के पश्चिमी भाग में था। अब गुरुजी चेदी की बात ही चल पड़ी है तो चेदी का उल्लेख क्या ऋग्वेद में मिलता है? मिलता है। यहां का राजा शिशुपाल था, बिल्कुल था। इसकी एक शाखा कलिंग में स्थापित हुई, बिल्कुल हुई। इसकी राजधानी शक्तिमती थी, बिल्कुल थी। इसी शक्तिमती को बौद्ध साक्ष्यों में सोथवती कहा गया है। क्या कहा गया है? सोथवती कहा गया है, याद रखिएगा। किसको? शक्तिमती को। किसकी राजधानी थी? चेदी की थी। चेदी शक्तिमती थी। चेदी में शक्ति है, चेदी में शक्ति है, याद रखिएगा। चेदी में क्या है? शक्ति है। शक्तिमती इसकी राजधानी। और शिशुपाल चेदी वंश का एक महत्वपूर्ण शासक था मित्रों। आगे आ रहा है, अच्छा प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, शानदार प्रश्न है, आपकी तैयारी की परख लेने वाला प्रश्न है। देखते हैं कौन सबसे सही उत्तर देता है इसका। प्रश्न क्या है देखिएगा, निम्नलिखित विशेषताएं कौन से महाजनपद की हैं? इस महाजनपद का विस्तार रोहिलखंड और मध्य दोआब तक था। यह उत्तरी और दक्षिणी दो भागों में बटा हुआ था। उत्तरी भाग की राजधानी अहिछत्र थी और दक्षिण भाग की राजधानी कापिल्य थी।
दक्षिण भाग की राजधानी कापिल्य थी, यहां गणतंत्रीय व्यवस्था कायम थी। अब इनमें से आपको बताना है कि कौन सा, कौन सा आपका महाजनपद है, उसके बारे में यह कहा जा रहा है कि इसमें गणतंत्र था, इसमें गणतंत्र था, ये सारी बातें कही जा रही हैं, किसके बारे में कही जा रही हैं, फटाफट से कमेंट करके बता दीजिएगा। क्या ये बातें सूरसेन महाजनपद के बारे में सटीक बैठती हैं? क्या ये बातें पांचाल महाजनपद के बारे में सटीक बैठती हैं? क्या ये बातें गांधार महाजनपद के बारे में है या बातें मल्ल महाजनपद के बारे में है? अब ये तो आप जानो किसके बारे में है, फटाफट से मुझे तो आपका आंसर चाहिए। शाबाश, वेरी गुड, शानदार, शानदार दे रहे हैं आप उत्तर, है ना, शाबाश, हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, शाबाश, सही सही सही, इसका सही जवाब होगा पांचाल महाजनपद। कौन सा पांचाल महाजनपद है? इसका विस्तार रोहिलखंड, रोहिलखंड, कौन सा रोहिलखंड, जिसे अपन कह सकते हैं ये आपका बदायूं वाला क्षेत्र, फर्रुखाबाद वाला क्षेत्र आधुनिक है ये, और मध्य द्वाब था, दो भागों में था, उत्तरी पांचाल और दक्षिणी पांचाल था। उत्तरी पांचाल की राजधानी कौन सी थी? अहिछत्र थी, और दक्षिणी पांचाल की राजधानी कापिल्य थी। कौन सी थी? कापिल्य। और यहां गणतंत्र था, यहां कौन सा तंत्र था? गणतंत्र था, याद रखिएगा, है ना। चलते हैं आगे, चलते हैं आगे, याद रखना गणतंत्र था, गणतंत्र था। और ये दो दो राजधानियों का चक्कर कहां कहां चलेगा गुरुजी? कौशल की भी दो राजधानियां हैं, अवंती की भी दो राजधानियां और पांचाल की भी दो राजधानियां, याद रखेंगे। कौशल की भी दो राजधानी, अवंती की भी दो राजधानी और पांचाल की भी दो राजधानी। अवंती की दो कौन सी हैं? उज्जैनी, महिष्मती हैं। अवंती की दो कौन सी हैं? उज्जैनी और महिष्मती हैं। कौशल की दो कौन सी हैं? तो कौशल अभी पढ़ा था अपन ने, कौशल की एक राजधानी अयोध्या बताई जाती है, एक श्रावस्ती बताई जाती है। और गुरुजी पांचाल की कौन सी? अभी बताया पांचाल में उत्तरी पांचाल की अहिछत्र और दक्षिणी पांचाल की कापिल्य। देखिएगा अगला प्रश्न आपके सामने है, अच्छा प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, यह आपकी तैयारी को अच्छे ढंग से धार देगा। अच्छा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन वर्तमान भारत में नहीं है? कितना अच्छा प्रश्न है, यानी भारतीय सीमा आज जैसी है उसमें कौन सा महाजनपद नहीं है? सूरसेन, ये तो यूपी के पास वाला है। अस्मक, ये तो गोदावरी नदी के पास वाला है। अवंती, ये तो आपका अभी पढ़ा अपन ने, अवंती जो महाजनपद था ये एमपी वाले क्षेत्र में था, ये तो है महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में कुछ फैला हुआ था, है। पांचाल ये भी, भी पढ़ गए हैं, मल्लवज्जी भी हैं, लेकिन गांधार और कंबोज अब नहीं है, ये पाकिस्तान अफगानिस्तान वाले क्षेत्रों में, ठीक है। अच्छा प्रश्न है, आ सकता है भाई साहब। और गांधार की राजधानी तक्षशिला, गांधार की राजधानी तक्षशिला जो प्राचीन भारत में शिक्षा का एक महत्वपूर्ण केंद्र हुआ करता था, प्राचीन भारत में शिक्षा का एक महत्वपूर्ण केंद्र था तक्षशिला, वो आज वर्तमान पाकिस्तान के अंदर है। देखिएगा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने इस प्रकार से है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता महाजनपदों की शासन व्यवस्था की नहीं है? नहीं है, क्या कह रहे हैं? नहीं है, है और नहीं है, ये कथन पढ़ लीजिएगा वरना मार खा जाओगे। पहला कथन कह रहा है महाजनपदों में राजतंत्रात्मक एवं गणतंत्रात्मक दोनों प्रकार की शासन व्यवस्था थी क्या?
अब आप बताएंगे थी या नहीं, मुझे तो पता नहीं। उसके बाद गणपति और मंत्री परिषद शासन के बारे में परिषद को जानकारी देते थे। गणपति यहां पे शब्द है, इसका मतलब राजा है। गणपति गण का पति, राजा। गणराज्य की रक्षा के लिए सेना और सेनापति होता था। आप बताइए होता था कि नहीं होता था? और न्याय का सर्वोच्च अधिकारी पुलिस अधीक्षक होता था। इनमें से गलत कथन है, न्याय का सर्वोच्च अधिकारी पुलिस अधीक्षक नहीं था, राजा था, गणपति था। लेकिन साथियों अपील करने का अधिकार यहां भी था। यहां, यहां से आदेश दे दिया, उच्च न्यायालय में जाता, यहां से भी आ गया, यहां आता। जब न्याय मिल जाता या सजा मिल जाती उसके बाद में राजा सजा दिया करते थे, है ना। यानी जब फैसला हो जाता उसके बाद में राजा सजा देते थे। अगर यहां से सजा इनको मिल गई, इनके ऊपर अपराध हो गया कि घोषित की अपराधी है, यहां जाके अगर न्यायालय ने कह दिया कि अपराधी नहीं है तो वापस भी घर पे आ सकता था। कितनी अच्छी न्याय व्यवस्था थी उस टाइम भी, ठीक है। ये न्याय का सर्वोच्च अधिकारी पुलिस अधीक्षक ना होके राजा स्वयं होता था। ये इसका सही जवाब होगा। चलते हैं आगे, अगला जो प्रश्न है उससे पहले जरा गौर करेंगे, दोनों ही चीजें थी, राजतंत्र और गणतंत्र दोनों ही था। वज्जी और मल्ल को छोड़ के सभी में वैसे सामान्यतः राजतंत्रात्मक शासन प्रणाली थी। यानी वज्जी था उसमें, उसमें गणतंत्रात्मक प्रणाली थी, और मल्ल था उसमें गणतंत्रात्मक, गणतंत्र प्रणाली थी। बाकी लगभग सभी में राजतंत्र था, कुछ एक में लास्ट में जाते जाते गणतंत्र हो गया। लेकिन मुख्य रूप से वज्जी जो था ये संघात्मक गणराज्य था जो आठ कुलों से बना हुआ था। उसके अलावा मल्ल जो था ये भी आपका गणराज्य था। बाकी सब में, बाकी सब में लगभग कैसा था? राजतंत्र था मित्रों। कैसा था? राजतंत्र था। महत्वपूर्ण बातें याद रखनी। अगला प्रश्न, मगध के प्रमुख शासकों में कौन सा गलत कथन है? कौन सा गलत है? मगध के बारे में कहा जा रहा है कि मगध के शासक हैं, इनके बारे में कौन सा गलत है? पहला ऑप्शन आ रहा है हर्यक वंश। हर्यक वंश में बिंदुसार अजातशत्रु, शिशुनाग वंश में शिशुनाग, नंद वंश में महापद्मनंद घनानंद, इनमें से कोई नहीं। आपको गलत कथन छांटना है और देखता हूं इस गलत कथन छांटने में कितने लोग गलत उत्तर देते हैं, है ना। देखिएगा देखिएगा देखिएगा, देखते हैं जरा कौन सही उत्तर दे रहा है, कौन गलत उत्तर दे रहा है ना। शाबाश। देखिएगा इसका जो गलत है ये पहला है, ये बिंदुसार नहीं आना चाहिए। यहां पर अगर बिंबिसार आ जाता, बिंबी, बिंबिसार, बिंबिसार हर्यक वंश से था नो डाउट, लेकिन बिंदुसार ये तो आपका किसमें आएगा? ये तो मौर्य वंश में आएगा। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद में जो शासक बना था, गद्दी पे बैठा था, अशोक का पिता था, वो कौन था? वो बिंदुसार था। चंद्र बिंदु, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त के बाद में बिंदु लग गई, बिंदुसार आ गया। और बिंदु के बाद में तो कोई शोक रहा ही नहीं, अशोक आ गया था, अशोक आ गया था, ठीक है। तो बिंबिसार मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जा सकता है। इसने अंग को जीत के अपने पुत्र अजातशत्रु को वहां का शासक बनाया और अंग जो महाजनपद था जिसकी राजधानी अभी अपन चंपा पढ़ के आए हैं, इसका मगध साम्राज्य में क्या कर दिया, विलय कर दिया। उसके बाद, उसके बाद इसके पुत्र अजातशत्रु ने भी अपने पिता की, अपने पिता की जो विरासत थी उसको आगे बढ़ाया और, और इस मगध साम्राज्य को बड़े क्षेत्र के ऊपर पहुंचा दिया। उसके बाद शिशुनाग वंश आता है और शिशुनाग वंश में शासक कौन था? शिशुनाग था। शिशुपाल अलग है, अभी मैं पीछे एक नाम लेके आया था, शिशुपाल कहां का शासक था मित्रों? तो गौर करना, शिशुपाल अलग है और ये शिशुनाग है, दोनों में अंतर है, अंतर है। शिशुपाल कहां का था? चेदी नरेश था शिशुपाल, ये शिशुनाग है जो मगध का शासक था। ऐसे ही तो गड़बड़ होती है ना भाई साहब, ऐसे ही गड़बड़ होती है, ठीक है। अब नागवंश ने अपनी दूसरी राजधानी किसको बना लिया था? इसने वैशाली को दूसरी राजधानी बना लिया था। ये याद रखिएगा, सामान्य सीख बातें हैं। शिशुनाग वंश में एक व्यक्ति और आता है जिसका नाम आता है कालाशोक। क्या नाम आता है? कालाशोक। ये भी शिशुनाग वंश से संबंधित था। और बाद में आपका कौन सा नंद वंश आ जाता है और नंद जो वंश है इसका, इसका अंतिम शासक धनानंद था, जिसको हरा के ही आपका चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे, अरे रुक जा भाई, हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा जनपद गंगा नदी के उत्तर में नेपाल की पहाड़ियों तक विस्तृत था? चार ऑप्शन है, देखिएगा कौन सा है। नेपाल की पहाड़ियों तक विस्तृत था। पहला मल्ल था, दूसरा वज्जी था, तीसरा कुरु था, चौथा पांचाल था। इनमें से कौन सा एक है जो आपका नेपाल की पहाड़ियों तक विस्तृत था? जल्दी से आप कमेंट कीजिएगा। इसमें जो वज्जी महाजनपद है ये नेपाल की पहाड़ियों तक फैला हुआ था, बाकी सारे मल्ल महाजनपद है, चाहे कुरु की बात करें चाहे पांचाल की बात करें, ये अपने भारतीय क्षेत्र में थे। वज्जी भी भारतीय क्षेत्र में था, लेकिन ये नेपाल की पहाड़ियों तक फैला हुआ था। गंडक नदी, कोसी, महानंदा वहां तक फैला हुआ था। इसकी राजधानी क्या थी? वैशाली थी, याद रखिएगा। आगे अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से गलत को पहचानना है। इनमें से गलत कौन सा है? अंग की राजधानी चंपा, मगध की राजधानी पाटलिपुत्र, काशी काशी वाराणसी, कुरु कुरु ये दिल्ली वाला क्षेत्र था, इंद्रप्रस्थ नगर तो आज भी है। हस्तिनापुर कुरु महाजनपद का एक अच्छा बड़ा नगर था। मत्स्य महाजनपद विराटनगर, सूरसेन की राजधानी मथुरा, अस्मक की राजधानी पोतन, कंबोज की राजधानी राजपुर, गांधार की राजधानी शक्तिमती और वज्जी की राजधानी वैशाली। इनमें से गलत बताना, गलत कौन सा है? गलत इसमें से है गांधार की राजधानी शक्तिमती। एक महिष्मती भी आएगा, वो उज्जैन की दूसरी राजधानी थी, ठीक है। उज्जैन की राजधानी, सॉरी उज्जैन का नाम अवंती की, अवंती की एक राजधानी तो उज्जैन थी और एक थी महिष्मती, ठीक है। तो याद रखेंगे गांधार की राजधानी शक्तिमती नहीं है, तक्षशिला है। अगला प्रश्न फिर आपके सामने स्क्रीन पे, प्राचीन काल में राजा दिलीप और रघु, दशरथ और श्री राम आदि सूर्यवंशी शासकों ने किस महाजनपद पर शासन किया? अभी मैं बता के आया था, बोलो कौशल नरेश की जय, यानी कौशल महाजनपद, कौशल महाजनपद, कौशल महाजनपद के ऊपर शासन किया ना किसने? राजा दिलीप ने, रघु ने, दशरथ ने, श्री राम ने। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है। मगध में, मगध में ये है, मगध में गलत हो गया थोड़ा, ये है मगध व, मगध व अंग के बीच, मगध व अंग राज्यों के बीच, अंग्रेजों लिखा गया इसमें, मगध व अंग राज्यों के बीच कौन सी नदी बहा करती थी? प्रश्न क्या है? मगध व अंग राज्यों के बीच कौन सी नदी बहा करती थी? बताइएगा फटाफट। मगध और अंग राज्यों के बीच में कौन सी नदी बहा करती थी? गंगा नदी, सोन नदी, पावा नदी, चंपा नदी। सही जवाब इसका होगा चंपा नदी। अगला प्रश्न है, राजा शिशुपाल का संबंध किस महाजनपद से है और इसकी राजधानी बौद्ध साक्ष्यों में सौथवती मानी गई है, जिसे शक्तिमती कहा गया है। चेदी नरेश थे शिशुपाल, अभी चर्चा हो गई। अगला प्रश्न है, अवंती महाजनपद के उत्तरी भाग की राजधानी कौन सी थी? ये तो आपको बार बार मैंने रिपीट करवा दिया कि अवंती की दो राजधानियां थी, लेकिन यहां पे कह रहा है उत्तरी भाग की राजधानी कौन सी थी? उत्तरी भाग की राजधानी कौन सी थी? फटाफट से बताइएगा। उत्तरी भाग की राजधानी तक्षशिला थी, उज्जैन थी, महिष्मती, कोई नहीं। लाइफ लाइन चाहते हैं, ये दो मैं कट कर देता हूं, इन दो में से आपको बताना है। और इसमें उत्तरी राजधानी कौन सी थी? उज्जैन थी। उत्तरी भाई उत्तर उत्तर उज्जैन है, उत्तर उत्तर उज्जैन। यहां पे बुद्ध के समकालीन अवंती का राजा था चंड प्रद्योत। प्रश्न आ सकता है कि अवंती महाजनपद में बुद्ध के समकालीन एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था चंड प्रद्योत। क्या नाम था? चंड प्रद्योत। और प्रद्योत दोषा ये महाकच्चायन के प्रभाव में आके बौद्ध बन जाता है। और चंड प्रद्योत ने बुद्ध को अवंती आने के लिए आमंत्रित किया, लेकिन लेकिन सुनना, चंड प्रद्योत ने बुद्ध को बुलाया, खुद बौद्ध बन गया, लेकिन बुद्ध कभी अवंती नहीं आ सके, याद रखिएगा। यानी बुद्ध ने कभी भी अवंती में नहीं आए बुद्ध। अगला प्रश्न आपके सामने, किस वंश के शासकों ने देश के लिए एक विशाल सेना संगठित की और व्यवस्थित शासन प्रणाली को जन्म दिया? हरियक वंश के शासकों ने, शिशुनाग वंश के शासकों ने, नंद वंश के शासकों ने, मौर्य वंश के शासकों ने। सही जवाब जो होगा इसका, सही जवाब जो होगा इसका वो होने वाला है कौन सा वंश? नंद वंश। कौन सा? नंद वंश के शासकों ने क्या किया, इनको एक व्यवस्थित जो शासन प्रणाली थी अब वो दे दी। उसके बाद अगला प्रश्न आ रहा आपके सामने स्क्रीन पे, भारत का प्रथम विशाल साम्राज्य था।
मगध साम्राज्य, हर्षवर्धन साम्राज्य, गांधार साम्राज्य, इनमें से कोई नहीं। तो नो डाउट कौन सा साम्राज्य? मगध साम्राज्य था। और मगध साम्राज्य पे अपन ने हरियक वंश पढ़ा, अपन ने नाग वंश पढ़ा, अपन ने नंद वंश पढ़ा, अपन ने मौर्य वंश पढ़ा, लेकिन हरियक वंश से पहले यहाँ के शासक हुआ करते थे बृहद्रथ वंश के व्यक्ति। कौन हुआ करते थे? बृहद्रथ। बृहद्रथ वंश के व्यक्ति थे, वो यहाँ के शासक हुआ करते थे। उसके बाद जरासंध था, रिपुंज था। जरासंध ने ही गिरिव्रज को अपनी राजधानी बनाया था। चलते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने इस प्रकार से है। लास्ट प्रश्न है कि महाजनपद युग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन है वो गलत है। महाजनपद है, इसके बारे में गलत कथन आपको बताना है। कौन सा गलत कथन हो सकता है देखिएगा। पहला है द्वितीय नगरीकरण का युग, दूसरा इस महाजनपद युग में लोहे का उपयोग होने लग गया, बौद्ध तथा जैन आदि दार्शनिक विचारधाराओं का विकास हुआ, और चौथा कह रहा है इसमें सभी सही है। गलत छांटना है, अगर कोई गलत है तो ठीक है और गलत नहीं है तो आप ये भी बता सकते हैं कि सभी सही हैं। तो साथियों गौर करेंगे, इसमें सभी सही हैं। सिक्कों का विकास भी हुआ था। द्वितीय नगरीकरण क्यों कहते हैं? प्रथम नगरीकरण तो सिंधु घाटी सभ्यता में ही हो गया था साथी, और यह था द्वितीय नगरीकरण। ठीक है, उसके बाद और भी बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं महाजनपद में, लेकिन जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बातें थी महाजनपदों की वो मैंने आपको बताई। यह था आज का टेस्ट, आज की क्लास। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आई होगी, आपको नई जानकारियां मिली होंगी। अगर आपको नई जानकारियां मिली हैं, आपको समझ में आया है, तो आप इस टेस्ट को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइएगा। यह मुहिम निःशुल्क मुहिम, सब पढ़ें सब बढ़ें, ये हर व्यक्ति तक पहुंचनी चाहिए। मिलते हैं नई क्लास में, सात बजे वाले क्लास में, नए जोश के साथ, नए नॉलेज के साथ। आज सात बजे वाली क्लास मिस कर गए, मान लीजिएगा सब कुछ मिस कर गए, यानी ये पटवार से लेके और फर्स्ट ग्रेड तक काम में आने वाली क्लास होगी। तो साथियों ये था आज का टेस्ट। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी, ये टेस्ट अच्छा लगा है, सबसे पहला काम आप लाइक करें, उसके बाद आप इससे अपनी क्लास को शेयर करें। पहली बार अगर आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्दी नए जोश नए नॉलेज के साथ, तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय, टेक केयर।